Hello dear friends, welcome. आप सभी का RB Campus चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो का टॉपिक भारत के राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त के ऊपर होने वाली है। फ्रेंड्स, यह वीडियो आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इम्पोर्टेंट है और आपके general knowledge के लिए भी इम्पोर्टेंट है। आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। अगर आप सभी को यह वीडियो पसंद आए, लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ कमेंट करें और RB Campus चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं वीडियो। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात करेंगे president of india यानी भारत के राष्ट्रपति के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं, भारत के राष्ट्रपति को भारत का प्रथम नागरिक के रूप में जाना जाता है। यानी फ्रेंड्स, भारत का जो राष्ट्रपति होता है वह भारत का प्रथम नागरिक होता है, क्योंकि वे पूरे देश का प्रतिनिधित्व करते हैं। साथ ही वे भारत के कार्यकारी, विधायिका और न्यायपालिका के प्रमुख होते हैं। यानी फ्रेंड्स, वह तीनों सेनाओं का प्रमुख होता है। यानी राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का प्रमुख होते हैं और न्यायपालिका के भी प्रमुख होते हैं और विधायिका के भी प्रमुख होते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 52 के अनुसार भारत का राष्ट्रपति होगा। यानी फ्रेंड्स, भारतीय संविधान के अनुसार अनुच्छेद 52 में लिखा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। इसके बाद भारत का राष्ट्रपति सरकार का नाममात्र प्रमुख होता है। यानी फ्रेंड्स, भारत का जो राष्ट्रपति होता है वह नाममात्र होता है और जो भारत के प्रधानमंत्री की सलाह पर कार्य करता है। यानी फ्रेंड्स, भारत का राष्ट्रपति जो होता है वह भारत के प्रधानमंत्री के सलाह पर कार्य करता है। इसके बाद फ्रेंड्स, भारत में किसी भी विदेशी देश के साथ सभी समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए गए हैं और सभी कार्यकारी क्रियाएं भारत के राष्ट्रपति के नाम पर की जाती हैं। फ्रेंड्स, जो भी भारत में ज्ञापन, समझौता वगैरह सब कुछ होता है वह राष्ट्रपति के सिग्नेचर के बिना नहीं होता है और वह सभी के सभी दस्तावेजों पर राष्ट्रपति का सिग्नेचर होता है। फ्रेंड्स, भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल SSC CGL, SSC CPO, SSC MTS, IBPS PO, IBS SO, IBPS SO, IBPS clerk, UPSI, UPPCS, UPSI, यूपीएससी सभी एग्जाम्स में पूछा जाता है। यह पॉलिटी और स्टैटिक सामान्य ज्ञान के लिए सबसे महत्वपूर्ण विषयों में से एक माना जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स, अब हम जानेंगे भारत के राष्ट्रपति से रिलेटेड इम्पॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। एक अध्यक्ष का चुनाव सदस्यों निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाता है, जिसमें दोनों सदनों के संसद सदस्य होते हैं। राज्यसभा और लोकसभा और प्रत्येक भारत के राज्यों की विधानसभा एक एकल हस्तांतरणीय वोट प्रणाली के आधार पर राष्ट्रपति को चुनते हैं। अनुच्छेद 56 के अनुसार एक बार राष्ट्रपति चुने जाने के बाद वह 5 वर्षों के लिए राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है। यानी भारत का राष्ट्रपति जो होता है उसका कार्यकाल 5 वर्षों का होता है। यह अनुच्छेद 56 के अनुसार यानी अनुच्छेद 56 में लिखा गया है। राष्ट्रपति सरकार की संसदीय प्रणाली का संवैधानिक प्रमुख होता है, जो भारतीय सशस्त्र बल का सर्वोच्च कमांडर भी होता है। यानी फ्रेंड्स, जो राष्ट्रपति होते हैं भारत के, वो संसदीय प्रणाली का संवैधानिक प्रमुख भी होते हैं और भारतीय सशस्त्र बल का सर्वोच्च कमांडर भी होता है, यानी तीनों सेनाओं का प्रमुख होता है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है। भारत का राष्ट्रपति राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है, लेकिन यह शासन नहीं करता है। मंत्री परिषद प्रधानमंत्री के साथ वास्तविक शक्ति बनियान यानी वास्तविक रूप से कार्य करते हैं। राष्ट्रपति को पद से तभी हटाया जा सकता है जब पाया जाए कि संविधान का उल्लंघन है या राष्ट्रपति की मृत्यु के कारण उसे हटाया जा सकता है। यानी राष्ट्रपति की मृत्यु हो जाएगी तो ऑटोमेटिक उनका पद खाली हो जाता है, और या फिर संविधान का उल्लंघन पाया जाता है तब राष्ट्रपति को हटाया जा सकता है। भारत के राष्ट्रपतियों की पूरी सूची अब हम जानेंगे फ्रेंड्स। तो चलिए अब हम भारत के राष्ट्रपति के कालानुक्रमित क्रम को पढ़ें और 1952 से लेकर अब तक 14 हस्तियां हैं, यानी 14 पर्सन हैं जो भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर चुके हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इन सभी लोगों के बारे में अब हम जानते हैं। हमारे देश के यानी भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं। यह 13 मई 1952 से 13 मई 1957 तक और 13 मई 1957 से 13 मई 1962 तक भारत के राष्ट्रपति रहे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत के राष्ट्रपति के रूप में 2 बार चुना गया था। यानी फ्रेंड्स, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हैं इनको भारत के राष्ट्रपति के रूप में 2 बार चुना गया था। राष्ट्रपति पद के लिए चुने जाने से पहले वह घटक विधानसभा के अध्यक्ष भी थे। इसके बाद फ्रेंड्स, हमारे अगले यानी दूसरे नंबर पर डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, यह 13 मई 1962 से 13 मई 1967 तक भारत के राष्ट्रपति रहे, यानी president of india रहे। वह एक प्रमुख दार्शनिक और लेखक भी थे। राष्ट्रपति को यानी राधाकृष्णन को बनारस विश्वविद्यालय और आंध्र प्रदेश विश्वविद्यालय के कुलपति के पद के रूप में भी रखा गया था। इसके बाद तीसरे नंबर पर यानी हमारे देश के अगले राष्ट्रपति जाकिर हुसैन हैं। यह 13 मई 1967 से 3 मई 1969 तक भारत के राष्ट्रपति रहे। जाकिर हुसैन सबसे छोटे सेवारत राष्ट्रपति थे, क्योंकि उनका कार्यकाल उनके निधन के कारण पूरा नहीं हो सका था। डॉक्टर जाकिर हुसैन को पद्म विभूषण और भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। इसके बाद जाकिर हुसैन जी की मृत्यु के बाद 3 मई 1969 से 20 जुलाई 1969 तक वाहनगिरी वेंकटगिरी भारत के राष्ट्रपति रहे। उसके बाद 24 अगस्त 1969 से 24 अगस्त 1974 तक वह भारत के राष्ट्रपति रहे, यानी वाहनगिरी वेंकटगिरी 24 अगस्त 1969 से 24 अगस्त 1974 तक भारत के फिर से राष्ट्रपति रहे। वेंकटगिरी ने जाकिर हुसैन की आकस्मिक मृत्यु के कारण अल्पावधि के लिए भारत के राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया।
इसके बाद पाँचवें नंबर पर फखरुद्दीन अली अहमद, यह 24 अगस्त 1974 से 11 फरवरी 1977 तक भारत के राष्ट्रपति रहे। आपातकाल के दौरान फखरुद्दीन भारत के राष्ट्रपति थे, यानी फ्रेंड्स फखरुद्दीन अली अहमद भारत के राष्ट्रपति आपातकाल के दौरान थे। अली दूसरे राष्ट्रपति थे जिनकी मृत्यु कार्यकाल में हुई है। इसके बाद नीलम संजीव रेड्डी, यह भारत के 25 जुलाई 1977 से 25 जुलाई 1982 तक राष्ट्रपति रहे। नीलम आंध्र प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री भी थे। इसके बाद
जैल सिंह 25 जुलाई 1982 से 25 जुलाई 1987 तक यह भारत के राष्ट्रपति रहे। वह सबसे युवा राष्ट्रपति थे, यानी जैल सिंह सबसे युवा राष्ट्रपति थे भारत के। जैल सिंह पंजाब के मुख्यमंत्री और केंद्रीय गृह मंत्री भी रह चुके हैं। इनके बाद हमारे अगले राष्ट्रपति यानी सातवें नंबर पर रामास्वामी वेंकट रमन 25 जुलाई 1987 से 25 जुलाई 1992 तक यह भारत के राष्ट्रपति रहे, यानी president of india रहे। वह भारतीय स्वतंत्रता सेनानी के योगदान के लिए ताम्रपत्र के रिसीवर हैं। इसके बाद आठवें नंबर पर शंकर दयाल शर्मा, यह 25 जुलाई 1992 से 25 जुलाई 1997 तक भारत के राष्ट्रपति रहे। वह भारतीय संचार मंत्री रह चुके हैं और शंकर यानी शंकर दयाल शर्मा मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके थे। इनके बाद 9वें नंबर पर कोचरिल रमन नारायणन, यह 25 जुलाई 1997 से 25 जुलाई 2002 तक भारत के राष्ट्रपति रहे। कोचरिल ने थाईलैंड, तुर्की, चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका में भारत के राजदूत के रूप में भी कार्य किया था। इनके बाद 10वें नंबर पर APJ Abdul Kalam यानी अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम, यह भारत के 10वें राष्ट्रपति थे। 25 जुलाई 2002 से 25 जुलाई 2007 तक यह भारत के राष्ट्रपति रहे और इनको भारत के मिसाइल मैन के नाम से भी जाना जाता है। 25 जुलाई 2002 से 25 जुलाई 2007 तक यह भारत के राष्ट्रपति रहे, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है। APJ Abdul Kalam जी भारत की बैलिस्टिक मिसाइल और परमाणु ऊर्जा हथियार के विकास में अग्रणी भूमिका निभा चुके थे। वह भारत रत्न पाने वाले व्यक्ति हैं, यानी उनको भारत रत्न भी मिला है। इनके बाद हमारे देश के अगले राष्ट्रपति 11वें नंबर पर, यानी सॉरी 12वें नंबर पर, यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया है, यहाँ पे 12 होना चाहिए था, श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, यह भारत की पहली महिला राष्ट्रपति भी हैं। 25 जुलाई 2007 से 25 जुलाई 2012 तक यह भारत की राष्ट्रपति रहीं, यानी इनका कार्यकाल 25 जुलाई 2007 से 25 जुलाई 2012 तक रहा। इनके बाद 13वें नंबर पर फ्रेंड्स, यहाँ पे मिसप्रिंट जैसा कि हो गया, मैंने आपको पहले ही बताया है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। प्रणब मुखर्जी, यह 25 जुलाई 2012 से 25 जुलाई 2017 तक भारत के राष्ट्रपति रहे। उन्होंने 2008 में पद्म भूषण प्राप्त किया। 1997 में उन्हें सर्वश्रेष्ठ संसदीय पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। इनके बाद हमारे देश के अगले राष्ट्रपति यानी वर्तमान राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी हैं। यह 25 जुलाई 2017 से अब तक भारत के राष्ट्रपति हैं, यानी वर्तमान में यह भारत के राष्ट्रपति हैं।
साथ ही अगले राष्ट्रपति चुनाव 25 जुलाई 2022 को होंगे। उन्होंने बिहार के राज्यपाल के रूप में भी कार्य किया है। इनके बाद अब हम करेंगे president of india यानी भारत के राष्ट्रपति से संबंधित कुछ प्रश्न। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। पहला प्रश्न, भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल क्या होता है यानी कितने साल का होता है? तो आंसर है अनुच्छेद 56 के अनुसार राष्ट्रपति 5 वर्ष तक अपने पद पर बने रह सकते हैं, यानी भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल 5 वर्ष का होता है। इसके बाद दूसरा प्रश्न, भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? तो हमारा आंसर होगा श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। यह भारत की पहली महिला राष्ट्रपति हैं। इनके बाद
भारत के वर्तमान राष्ट्रपति कौन हैं? आंसर रामनाथ कोविंद भारत के वर्तमान राष्ट्रपति हैं। डियर फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे भारत के उपराष्ट्रपति के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं।
भारत में राष्ट्रपति के बाद उपराष्ट्रपति का पद कार्यकारिणी में दूसरा सबसे बड़ा पद है। यानी फ्रेंड्स, भारत में सबसे बड़ा पद राष्ट्रपति का होता है और उसके बाद दूसरा सबसे बड़ा पद उपराष्ट्रपति का होता है। फ्रेंड्स, भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा के अध्यक्ष के तौर पर विधायी कार्यों में हिस्सा लेता है। फ्रेंड्स, उपराष्ट्रपति का राज्यसभा का पदेन सभापति होना। फ्रेंड्स, उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होगा और अन्य कोई लाभ का पद धारण नहीं करेगा। परंतु जिस किसी अवधि के दौरान उपराष्ट्रपति अनुच्छेद 65 के अधीन राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है, उस समय या राष्ट्रपति के कृत्यों का निर्वहन करता है, यानी राष्ट्रपति का जो कार्य होता है उसका निर्वहन करता है, उस अवधि के दौरान वह राज्यसभा के सभापति के पद के कर्तव्यों का पालन नहीं करेगा और वह अनुच्छेद 97 के अधीन राज्यसभा के सभापति का संदेय वेतन या भत्ते का हकदार नहीं होगा। फ्रेंड्स, जब भारत का राष्ट्रपति किसी कारणवश भारत का राष्ट्रपति भारत में नहीं हो या फिर कोई कारण हो, उस समय अगर उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के पद पर आसीन होगा, उस समय और यानी उस अवधि के दौरान राज्यसभा के सभापति के पद के कर्तव्यों का निर्वहन उपराष्ट्रपति नहीं करेगा और वह अनुच्छेद 97 के अधीन राज्यसभा के सभापति का संदेय वेतन या भत्ते का हकदार नहीं होगा, यानी उसे वो सारे भत्ते और वेतन नहीं मिलेंगे। फ्रेंड्स, राष्ट्रपति यानी भारत के प्रेसिडेंट के पद में आकस्मिक रिक्ति के दौरान या उसकी अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति का राष्ट्रपति के रूप में कार्य करना या उसके कृत्यों का निर्वहन करना। इसमें फ्रेंड्स पहले नंबर पर राष्ट्रपति की मृत्यु, पद त्याग या पद से हटाए जाने या अन्य कारण से उसके पद में हुई रिक्ति की दशा में उपराष्ट्रपति उस तारीख से या फिर उस तारीख तक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेगा जिस तारीख को ऐसी रिक्ति को भरने के लिए इस अध्याय के उपबंधों के अनुसार निर्वाचित नया राष्ट्रपति अपना पद ग्रहण करता है। इसके अलावा जब राष्ट्रपति अनुपस्थित या फिर किसी बीमारी या अन्य किसी कारण से अपने कृत्यों यानी अपने कार्यों का निर्वहन करने में असमर्थ यानी समर्थ नहीं है, तब उपराष्ट्रपति उस तारीख तक उसके कृत्यों का निर्वहन करेगा जिस तारीख को प्रेसिडेंट अपने कर्तव्यों को फिर से संभालता है। यानी जब तक राष्ट्रपति अपना कार्य नहीं संभालेगा तब तक उपराष्ट्रपति उसके पद पर यानी उसका कार्य करेगा। इसके बाद उपराष्ट्रपति को उस अवधि के दौरान उस अवधि के संबंध में जब वह राष्ट्रपति के रूप में इस प्रकार कार्य कर रहा है या उसके कृत्यों का निर्वहन कर रहा है, तब राष्ट्रपति यानी प्रेसिडेंट की सभी शक्तियां और उन्मुक्तियां होगी तथा वह ऐसी उपलब्धियों, भत्तों और विशेषाधिकारों का जो संसद विधि द्वारा अवधारित करे और जब तक इस निमित्त इस प्रकार उपबंध नहीं किया जाता है तब तक ऐसी उपलब्धियों, भत्तों और विशेषाधिकारों का जो दूसरी अनुसूची में विनिर्दिष्ट है उसका हकदार होगा। यानी उपराष्ट्रपति इन सभी चीज़ों का उस समय हकदार होगा जब राष्ट्रपति अनुपस्थित होगा और उपराष्ट्रपति उसके पद पर आसीन होगा। उसके सभी भत्तों और उसके सभी विशेषाधिकारों का उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के सभी कार्य और उसके भत्तों का हकदार होगा।
इसके बाद फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन, यानी भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है, इसके बारे में अब हम जानकारी प्राप्त करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, उपराष्ट्रपति का निर्वाचन संसद के दोनों सदनों के सदस्यों से मिलकर बनने वाले निर्वाचक गण के सदस्यों द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा होगा और ऐसे निर्वाचन में मतदान गुप्त होता है। यानी फ्रेंड्स, उपराष्ट्रपति का निर्वाचन संसद के दोनों सदनों के सदस्यों से मिलकर बनने वाले निर्वाचक गण, यानी दोनों सदनों में जो सदस्य होते हैं उनके द्वारा एक विशिष्ट अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा किया जाता है और ऐसे निर्वाचन में मतदान गुप्त होगा, यानी मतदान को गुप्त रखा जाता है। इसके बाद उपराष्ट्रपति संसद के किसी सदन का या किसी राज्य के विधानमंडल के किसी सदन का सदस्य नहीं होगा और यदि संसद के किसी सदन का या किसी राज्य के विधानमंडल के किसी सदन का कोई सदस्य उपराष्ट्रपति निर्वाचित हो जाता है तो यह समझा जाएगा कि उसने उस सदन में अपना स्थान उपराष्ट्रपति के रूप में अपने पद ग्रहण की तारीख से रिक्त कर दिया, यानी वहाँ से इस्तीफा दे दिया है, यानी उस पद को त्याग दिया, तभी वह उपराष्ट्रपति बनेगा। इसके बाद कोई व्यक्ति उपराष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र तभी होगा जब वह पहले नंबर पर भारत का नागरिक है और 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुका है और राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने के लिए अर्हत है, यानी योग्य है, तभी वह उपराष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र होगा। इसके बाद कोई भी व्यक्ति जो भारत सरकार के या किसी राज्य सरकार के अधीन अथवा उक्त सरकारों में से किसी के नियंत्रण में किसी स्थानीय या अन्य प्राधिकारी के अधीन कोई लाभ का पद धारण करता है, उपराष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र नहीं होता है। यानी फ्रेंड्स, अगर कोई भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचित होने का पात्र है तो उसे राज्य सरकार या फिर केंद्र सरकार के किसी भी लाभ के पद को धारण नहीं करना है या फिर किसी स्थानीय या अन्य प्राधिकारी के पद को नहीं धारण करना है, तभी वह भारत का उपराष्ट्रपति हो सकता, नहीं तो नहीं हो सकता है। इसके बाद फ्रेंड्स, अब हम जानेंगे उपराष्ट्रपति की पदावधि। पहले नंबर पर उपराष्ट्रपति अपने पद ग्रहण की तारीख से 5 वर्ष की अवधि तक पद धारण करेगा, परंतु यानी इसके अलावा उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को संबोधित अपने हस्ताक्षर सहित लेख द्वारा अपना पद त्याग सकेगा। यानी अगर वह अपना त्यागपत्र देना चाहता है तो उसे अपना हस्ताक्षर के साथ एक पत्र लिखना होगा और भारत के राष्ट्रपति को देना होगा, यानी उससे संबोधित करना होगा। इसके बाद उपराष्ट्रपति राज्यसभा के ऐसे संकल्प द्वारा अपने पद से हटाया जा सकेगा जिसे राज्यसभा के तत्कालीन सदस्य या फिर समस्त सदस्यों के बहुमत ने पारित किया है और जिससे लोकसभा सहमत है, किंतु इस खंड के प्रयोजन के लिए कई संकल्प तब तक प्रस्तावित नहीं किया जाएगा जब तक कि उस संकल्प को प्रस्तावित करने के आशय की कम से कम 14 दिन की सूचना न दे दी गई हो। यानी फ्रेंड्स, उपराष्ट्रपति राज्यसभा के ऐसे संकल्प द्वारा अपने पद से हटाया जा सकेगा जिसमें राज्यसभा के सभी सदस्यों के द्वारा बहुमत से पारित किया हो और जिसमें लोकसभा सहमत हो और 14 दिन पहले उसकी सूचना दे दी गई हो, तभी उपराष्ट्रपति को हटाया जा सकता है, नहीं तो नहीं हटाया जा सकता है, ऐसा प्रावधान है। इसके बाद उपराष्ट्रपति अपने पद की अवधि समाप्त हो जाने पर भी तब तक पद धारण करता है या फिर करता रहेगा जब तक उसका उत्तराधिकारी अपना पद ग्रहण नहीं कर लेता है। यानी फ्रेंड्स, उपराष्ट्रपति भारत के उपराष्ट्रपति के पद पर तब तक रहेगा जब तक आने वाला यानी अगला उपराष्ट्रपति अपना पद ग्रहण नहीं कर लेता है, तब तक वह भारत का उपराष्ट्रपति बना रहेगा। जब उपराष्ट्रपति यानी भविष्य का जो उपराष्ट्रपति होगा वह अपना पद ग्रहण कर लेगा या फिर शपथ ले लेगा, तब वह त्यागपत्र दे के हट सकता है। इसके बाद उपराष्ट्रपति के पद में रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन करने का समय और आकस्मिक रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचित व्यक्ति की पदावधि।
फ्रेंड्स, पहले नंबर पर उपराष्ट्रपति की पदावधि की समाप्ति से हुई रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन पदावधि की समाप्ति से पहले ही पूर्ण कर लिया जाएगा। यानी उपराष्ट्रपति की पदावधि की समाप्ति यानी जब तक वह पद पर है उससे पहले ही निर्वाचन के कार्य को पूर्ण कर लिया जाएगा, यानी पूरा कर लिया जाएगा, ऐसा प्रावधान है। इसके बाद उपराष्ट्रपति की मृत्यु, पद त्याग या पद से हटाए जाने या अन्य कारण से हुई उसके पद में रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन रिक्ति होने के पश्चात यथाशीघ्र किया जाएगा और रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचित व्यक्ति अनुच्छेद 67 के उपबंधों के अधीन रहते हैं। अपने पद ग्रहण की तारीख से 5 वर्ष की पूरी अवधि तक पद धारण करने का हकदार होगा। इसके बाद फ्रेंड्स, अब हम जानेंगे भारत के उपराष्ट्रपति और उनके कार्यकाल के बारे में, यानी स्वतंत्रता से लेकर अब तक जितने भारत के उपराष्ट्रपति हुए हैं उनके बारे में और उनके कार्यकाल के बारे में, उनका जन्म किस सन में हुआ और मृत्यु किस सन में हुई, ये सारी जानकारियाँ अब हम प्राप्त करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। भारत के पहले उपराष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन हैं और उनका जन्म 1888 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 1975 ईस्वी में हुई थी। वह भारत के उपराष्ट्रपति 1952 से 1962 तक रहे, यानी 10 साल तक भारत के उपराष्ट्रपति रहे। इसके बाद दूसरे नंबर पर डॉक्टर जाकिर हुसैन। फ्रेंड्स, इनका जन्म 1897 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 1969 ईस्वी में हुई थी और इन्होंने भारत के उपराष्ट्रपति के पद पर 1962 से 1967 तक कार्य किया, यानी इनका कार्यकाल 5 साल का रहा। इसके बाद तीसरे नंबर पर वराहगिरी वेंकटगिरी। फ्रेंड्स, इनका जन्म 1884 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 1980 ईस्वी में हुई थी और यह भारत के उपराष्ट्रपति के पद पर 1967 से 1969 तक रहे। इसके बाद चौथे नंबर पर गोपाल स्वरूप पाठक। फ्रेंड्स, गोपाल स्वरूप पाठक यानी इनका जन्म 1896 ईस्वी में हुआ था।
और मृत्यु 1982 ईस्वी में हुई थी। और यह भारत के उपराष्ट्रपति 1969 ईस्वी में बने और इनका कार्यकाल 5 साल का रहा, यानी यह 1969 से 1974 तक भारत के उपराष्ट्रपति रहे। पाँचवें नंबर पर BD Jatti. Friends, इनका जन्म 1913 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 2002 में हुई थी। और यह भारत के उपराष्ट्रपति के पद पर 1974 से 1979 तक भारत के उपराष्ट्रपति रहे, यानी इनका कार्यकाल 5 वर्षों का रहा। इसके बाद छठवें नंबर पर न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायतुल्लाह। फ्रेंड्स, न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायतुल्लाह का जन्म 1905 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 1992 ईस्वी में हुई थी। फ्रेंड्स, यह भारत के उपराष्ट्रपति के पद पर 1979 से 1984 तक रहे और इनका कार्यकाल 5 वर्षों का रहा। इसके बाद सातवें नंबर पर आर वेंकट रमण। इनका जन्म 1910 में हुआ था और यह भारत के उपराष्ट्रपति के पद पर 1984 से 1987 तक रहे। इसके बाद आठवें नंबर पर KR Narayanan. Friends, इनका जन्म 1921 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 2005 ईस्वी में हुई थी। फ्रेंड्स, यहाँ पे गलत प्रिंट हो गया है। और यह भारत के उपराष्ट्रपति के पद पर 1992 से 1995 तक रहे। 10वें नंबर पर कृष्णकांत। इनका जन्म 1927 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 2002 ईस्वी में हुई थी। और यह उपराष्ट्रपति के पद पर 1997 से 2002 तक रहे। इसके बाद 11वें नंबर पर भैरव सिंह शेखावत। फ्रेंड्स, इनका जन्म 1923 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 2010 ईस्वी में हुई थी। और यह भारत के उपराष्ट्रपति के पद पर 2002 से 2007 तक रहे। इसके बाद 12वें नंबर पर मोहम्मद हामिद अंसारी। फ्रेंड्स, इनका जन्म 1937 ईस्वी में हुआ था और यह भारत के उपराष्ट्रपति के पद पर 2007 से 2017 तक रहे, यानी लगभग 10 साल तक यह भारत के उपराष्ट्रपति रहे। इसके बाद 13वें नंबर पर भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति मुप्पवरपु वेंकैया नायडू। फ्रेंड्स, इनका शॉर्ट नेम एम वेंकैया नायडू है और इनका जन्म 1949 ईस्वी में हुआ था। फ्रेंड्स, यह 11 अगस्त 2017 से अब तक भारत के उपराष्ट्रपति हैं, यानी वर्तमान तक भारत के उपराष्ट्रपति हैं। फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे भारत के सभी प्रधानमंत्री और उनका कार्यकाल। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, इससे पहले हम भारत के प्रधानमंत्री के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त करेंगे। फ्रेंड्स, भारत गणराज्य के प्रधानमंत्री सामान्य वर्तनी प्रधानमंत्री का पद भारतीय संघ के शासन प्रमुख का पद है। भारतीय संविधान के अनुसार प्रधानमंत्री केंद्र सरकार के मंत्रिपरिषद का प्रमुख और भारत के राष्ट्रपति यानी president of india का मुख्य सलाहकार होता है और वह भारत सरकार के कार्यपालिका का प्रमुख होता है और सरकार के कार्यों को लेकर संसद के प्रति जवाबदेह होता है। भारत की संसदीय राजनैतिक प्रणाली में राष्ट्र प्रमुख और शासन प्रमुख के पद को पूर्णतः विभक्त रखा गया है। फ्रेंड्स, अब हम बात करेंगे भारत के स्वतंत्रता से लेकर अब तक के सभी प्रधानमंत्री और उनके कार्यकाल के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं।
सबसे पहले नंबर पर पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं। यह भारत के पहले प्रधानमंत्री हैं और इनका जन्म 1889 में हुआ था और मृत्यु 1964 ईस्वी में हुई थी। और यह 5 अगस्त 1947 से 27 मई 1964 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे। यह 16 साल 286 दिन भारत के प्रधानमंत्री रहे। इन्होंने भारत के पहले प्रधानमंत्री और भारत के सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाले या फिर सेवा करने वाले प्रधानमंत्री बने। प्रधानमंत्री पद पर आसीन रहते हुए मरने वाले पहले व्यक्ति हैं। उन्होंने प्राचीन हिंदू नागरिक संहिता में सुधार लाया। इसके बाद फ्रेंड्स दूसरे नंबर पर गुलजारी लाल नंदा। इनका जन्म 1898 में हुआ था और मृत्यु 1998 में हुई थी। यह 27 मई 1964 से 9 जून 1964 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे। इनका कार्यकाल 13 दिन का था। वह भारत के पहले अंतरिम प्रधानमंत्री थे। उन्होंने दो बार भारत के कार्यवाहक पीएम के रूप में कार्य किया।
इसके बाद नेक्स्ट लाल बहादुर शास्त्री, इनका जन्म 1904 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 1966 ईस्वी में हुई थी। यह 9 जून 1964 से 11 जनवरी 1966 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे। 1 वर्ष 216 दिन इनका कार्यकाल रहा। उन्होंने 1965 के भारत पाक युद्ध के दौरान जय जवान जय किसान का नारा दिया। उन्होंने भारत में श्वेत क्रांति को भी बढ़ावा दिया। इसके बाद चौथे नंबर पर श्रीमती इंदिरा गांधी, इनका जन्म 1917 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 1984 ईस्वी में हुई थी। 24 जनवरी 1966 से 24 मार्च 1977 तक यह भारत की प्रधानमंत्री रहीं। 11 साल 59 दिन इनका कार्यकाल रहा। भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी रहीं। उन्हें मिलेनियम की महिला नामित किया गया था और वह भारत रत्न पाने वाली पहली महिला हैं। इसके बाद पाँचवें नंबर पर मोरारजी देसाई, इनका जन्म 1896 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 1995 ईस्वी में हुई थी। यह 24 मार्च 1977 से 28 जुलाई 1979 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे। 2 साल 116 दिन इनका कार्यकाल रहा। वह 81 वर्ष की उम्र में पीएम बनने वाले सबसे बुजुर्ग व्यक्ति थे। उन्होंने बिना इस्तीफा दिए अपना कार्यकाल पूरा किया।
इसके अलावा उन्होंने औपचारिक रूप से इंदिरा गांधी द्वारा लगाए गए आपातकाल की स्थिति को समाप्त कर दिया। इसके अलावा वह एकमात्र प्रधानमंत्री हैं जिन्हें निशान ए पाकिस्तान, पाकिस्तान का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार मिला। इसके बाद नेक्स्ट चौधरी चरण सिंह या फिर चरण सिंह, यह भारत के छठवें पीएम हैं। इनका जन्म 1902 में हुआ था और मृत्यु 1987 ईस्वी में हुई थी। 28 जुलाई 1979 से 14 जनवरी 1980 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे। इनका कार्यकाल 170 दिन का था। पीएम जिन्होंने संसद का सामना नहीं किया, यानी इन्होंने कभी भी संसद का सामना नहीं किया। उन्होंने जमींदारी प्रणाली को हटा दिया और भारत में भूमि सुधार अधिनियम लाए। इसके बाद नेक्स्ट
सातवें नंबर पर इंदिरा गांधी। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है, इनका जन्म 1917 में हुआ था और मृत्यु 1984 ईस्वी में हुई थी। यह 14 जनवरी 1980 से 31 अक्टूबर 1984 तक भारत की प्रधानमंत्री रहीं। 4 साल 291 दिन इनका कार्यकाल रहा। पहली महिला जिन्होंने दूसरे कार्यकाल के लिए पीएम के रूप में कार्य किया। उन्हें बांग्लादेश स्वाधीनता सम्मान भी मिला। वह दुनिया की सबसे लंबी सेवा करने वाली पीएम हैं। उनके साहस और निर्भीकता ने भारत को 1971 के भारत पाक युद्ध में पाकिस्तान पर जीत हासिल करने में मदद की। इसके बाद नेक्स्ट राजीव गांधी। इनका जन्म 1944 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 1991 ईस्वी में हुई थी। 31 अक्टूबर 1984 से 2 दिसंबर 1989 तक यह भारत के प्रधानमंत्री रहे। 5 साल 32 दिन इनका कार्यकाल रहा। 40 वर्ष की उम्र में प्रधानमंत्री बनने वाले ये सबसे कम उम्र के व्यक्ति हैं। इसके अलावा वह भारत में कंप्यूटर लाए और आधुनिक युग की शुरुआत की। इसके बाद 9वें नंबर पर वीपी सिंह। इनका जन्म 1931 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 2008 में हुई थी। 2 दिसंबर 1989 से 10 नवंबर 1990 तक यह भारत के प्रधानमंत्री रहे। 343 दिन इनका कार्यकाल रहा। पहले पीएम जिन्हें अविश्वास प्रस्ताव के बाद पीएम पद छोड़ना पड़ा। यानी फ्रेंड्स, यह पहले पीएम हैं जिन्हें अविश्वास प्रस्ताव के बाद अपना पद छोड़ना पड़ा था। इसके बाद 10वें नंबर पर चंद्रशेखर। इनका जन्म 1927 में हुआ था और मृत्यु 2007 में हुई थी। 10 नवंबर 1990 से 21 जून 1991 तक यह भारत के प्रधानमंत्री रहे। 223 दिन इनका कार्यकाल रहा। ये समाजवादी जनता पार्टी से थे। इसके बाद 11वें नंबर पर यानी नेक्स्ट पीवी नरसिम्हा राव। इनका जन्म 1921 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 2004 में हुई थी। 21 जून 1991 से 16 मई 1996 तक यह भारत के प्रधानमंत्री रहे। 4 साल 330 दिन का इनका कार्यकाल रहा। दक्षिण भारत से यह प्रथम प्रधानमंत्री थे। उन्हें भारतीय आर्थिक सुधारों के पिता के रूप में जाना जाता है।
इसके बाद 12वें नंबर पर अटल बिहारी वाजपेयी। इनका जन्म 1924 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 2018 में हुई थी। 16 मई 1996 से 1 जून 1996 तक यह भारत के प्रधानमंत्री रहे। 16 दिन इनका कार्यकाल रहा। सबसे छोटे काल के यानी सबसे छोटे कार्यकाल के यह प्रधानमंत्री रहे। उन्होंने भारत के दूरसंचार उद्योगों में सुधार लाया। साथ ही उन्होंने भारत पाक रिश्तों को सुधारने के लिए पहल की। इसके बाद 13वें नंबर पर HD Deve Gowda. इनका जन्म 1933 ईस्वी में हुआ था। 1 जून 1996 से 21 अप्रैल 1997 तक यह bharat ke pm रहे। 324 दिन इनका कार्यकाल रहा। देवगौड़ा जनता दल से थे। इसके बाद 14वें नंबर पर इंदर कुमार गुलजार। इनका जन्म 1919 में हुआ था और मृत्यु 2012 ईस्वी में हुई थी। 21 अप्रैल 1997 से 19 मार्च 1998 तक यह भारत के प्रधानमंत्री रहे। 332 दिन इनका कार्यकाल रहा। उन्होंने व्यापक परीक्षण प्रतिबंध संधि पर हस्ताक्षर करने का विरोध किया, जिसने पोखरण परमाणु परीक्षण का मार्ग प्रशस्त किया। फ्रेंड्स, इनके ही कार्यकाल में पोखरण परीक्षण का मार्ग प्रशस्त हुआ था। इसके बाद 15वें नंबर पर अटल बिहारी वाजपेयी। इनका जन्म जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है 1924 ईस्वी में हुआ था। यह 19 मार्च 1998 से 22 मई 2004 तक भारत के प्रधानमंत्री रहे। 6 साल 64 दिन इनका कार्यकाल रहा। पहले गैर कांग्रेसी पीएम हैं जिन्होंने पीएम के रूप में अपना कार्यकाल पूरा किया है, यानी इससे पहले सभी कांग्रेस के ही पीएम थे जिन्होंने अपना कार्यकाल पूरा किया था, और यह जनता दल से थे जो अपना कार्यकाल पूरा किए थे। इसके बाद 16वें नंबर पर डॉक्टर मनमोहन सिंह। इनका जन्म 1932 ईस्वी में हुआ था। 22 मई 2004 से 26 मई 2014 तक यह भारत के प्रधानमंत्री रहे। 10 साल 4 महीने 2 दिन इनका पीएम के रूप में कार्यकाल रहा। यह भारत के पहले सिख पीएम हैं। उन्होंने भारत में 8 नए आईआईटी की स्थापना की। उन्होंने राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन की भी शुरुआत की।
इसके बाद नेक्स्ट यानी 17वें नंबर पर हमारे देश के वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। इनका जन्म 1950 ईस्वी में हुआ था। 26 मई 2014 से वर्तमान में भारत के चौथे प्रधानमंत्री हैं, जिन्होंने लगातार 2 कार्यकाल पूरे किए हैं।
प्रधानमंत्री के बाद अब हम बात करेंगे भारत के चुनाव आयोग और मुख्य चुनाव आयुक्त के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं।
फ्रेंड्स, भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त यानी Chief Election Commissioner of India friends भारतीय चुनाव आयोग का प्रमुख होता है और भारत में स्वतंत्र एवं निष्पक्ष रूप से राष्ट्र और राज्य के चुनाव करवाने का उत्तरदायी होता है। मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति करता है, यानी मुख्य चुनाव आयुक्त यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर की नियुक्ति राष्ट्रपति यानी president of india करता है। फ्रेंड्स, मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल 6 वर्ष या फिर 65 वर्ष की आयु तक होता है। जो पहले हो वही होता है, यानी या फिर वह 6 वर्ष का हो जाएगा उसका कार्यकाल तब वह रिटायर होगा, या फिर वह 65 वर्ष का हो जाएगा तब वह रिटायर होता है। चुनाव आयुक्त का सम्मान और वेतन भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के समान होता है। यानी फ्रेंड्स, जो मुख्य चुनाव आयुक्त होता है उसका सम्मान और वेतन भारत के सुप्रीम कोर्ट के जज के समान होता है। मुख्य चुनाव आयुक्त को संसद द्वारा महाभियोग पर राष्ट्रपति द्वारा हटाया जा सकता है, यानी मुख्य चुनाव आयुक्त को हटाने का प्रावधान संसद पास करेगा और उसे राष्ट्रपति हटाएगा। इसके बाद अब हम बात करेंगे भारत के निर्वाचन आयोग के बारे में। फ्रेंड्स, भारत निर्वाचन आयोग यानी Election Commission of India ECI Bharat में संघ और राज्य चुनाव प्रक्रियाओं के संचालन के लिए एक स्वायत्त संवैधानिक प्राधिकरण यानी कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है। फ्रेंड्स, भारत निर्वाचन आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 ईस्वी को संविधान के अनुसार की गई थी, जिसे राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है। यानी 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में भारत में मनाया जाता है। आयोग का सचिवालय नई दिल्ली में है, यानी आयोग यानी ECI का मुख्यालय नई दिल्ली में है, जो भारत की राजधानी है।
फ्रेंड्स, ECI Bharat में लोकसभा, राज्यसभा और राज्य विधानसभाओं, देश के राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति के चुनाव का संचालन करता है। इसका राज्यों में पंचायतों और नगर पालिकाओं के चुनावों से कोई संबंध नहीं होता है। यानी election commission of India Bharat के राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा और राज्य के विधानसभाओं के चुनावों का संचालन करता है। यह राज्यों में पंचायत चुनाव और नगर पालिका परिषद के चुनाव में इसका कोई संबंध नहीं होता है। भारत का संविधान में इसके लिए एक अलग राज्य निर्वाचन आयोग यानी स्टेट इलेक्शन कमीशन का प्रावधान है, जो राज्य में पंचायत चुनाव और नगर पालिकाओं के चुनाव को करवाने का जिम्मा उठाता है। फ्रेंड्स, ECI का संवैधानिक प्रावधान अब हम जानेंगे। भारतीय संविधान का भाग 15 यानी XV का मतलब 15 होता है, तो भारतीय संविधान का भाग 15 अनुच्छेद 324 से 339 तक यह चुनाव से संबंधित है और यह इनसे संबंधित मामलों के लिए एक अलग आयोग की स्थापना करता है। अनुच्छेद 324 निर्वाचन आयोग में चुनाव के संदर्भ में निहित दायित्व है अधीक्षण, निर्देशन और नियंत्रण। इसके बाद अनुच्छेद 325 यानी आर्टिकल 325 धर्म, जाति या लिंग के आधार पर किसी व्यक्ति या फिर किसी भी व्यक्ति विशेष को मतदाता सूची में शामिल न करने और इनके आधार पर मतदान के लिए अयोग्य नहीं ठहराने का प्रावधान है। यानी अनुच्छेद 325 में धर्म, जाति या लिंग के आधार पर किसी व्यक्ति को मतदाता सूची में शामिल करने से मना नहीं किया जा सकता या फिर अयोग्य नहीं ठहराया जा सकता। इसका प्रावधान 325 यानी आर्टिकल 325 में है। इसके बाद आर्टिकल 326 यानी अनुच्छेद 326 में लोकसभा एवं प्रत्येक राज्य की विधानसभा के लिए निर्वाचन वयस्क मताधिकार के आधार पर होगा, यानी 18 साल से ऊपर वाले ही मतदान कर सकते हैं। इसका प्रावधान अनुच्छेद 326 में है। इसके बाद आर्टिकल 327 यानी अनुच्छेद 327 में विधायिका द्वारा चुनाव के संबंध में संसद में कानून बनाने की शक्ति। इसके बाद अनुच्छेद 328 किसी राज्य के विधानमंडल को उनके चुनाव के लिए कानून बनाने की शक्ति। इसके बाद अनुच्छेद नंबर 329 यानी आर्टिकल 329 निर्वाचन संबंधी मामलों में न्यायालयों के हस्तक्षेप का वर्जन, यानी निर्वाचन संबंधी मामलों में न्यायालय हस्तक्षेप नहीं कर सकते। इसके बाद अब हम जानेंगे ECI यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की संरचना के बारे में। फ्रेंड्स, निर्वाचन आयोग में मूलतः केवल एक चुनाव आयुक्त का प्रावधान था, लेकिन राष्ट्रपति की एक अधिसूचना के जरिए 16 अक्टूबर 1989 को इसे 3 सदस्यीय बना दिया गया। यानी 16 अक्टूबर 1989 को राष्ट्रपति के द्वारा इसे 3 सदस्यीय बना दिया गया। इससे पहले यह एक मुख्य चुनाव आयुक्त के ऊपर था। इसके बाद कुछ समय के लिए इसे एक सदस्यीय आयोग बना दिया गया और 1 अक्टूबर 1993 को इसका 3 सदस्यीय आयोग वाला स्वरूप फिर से बहाल कर दिया गया। यानी 16 अक्टूबर 1989 को जो राष्ट्रपति द्वारा अधिसूचना जारी की गई थी उसे कुछ समय के लिए बंद करके एक सदस्यीय आयोग बना दिया गया था और उसके बाद 1 अक्टूबर 1993 को इसका 3 सदस्यीय आयोग वाला स्वरूप फिर से बहाल कर दिया गया। तब से निर्वाचन आयोग में एक मुख्य चुनाव आयुक्त यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 2 चुनाव आयुक्त होते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स, मुख्य निर्वाचन अधिकारी IAS rank का अधिकारी होता है। इसके बाद फ्रेंड्स, अब हम जानेंगे आयुक्तों की नियुक्ति और उनका कार्यकाल के बारे में। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त और अन्य निर्वाचन आयुक्तों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। इनका कार्यकाल 6 वर्ष या 65 वर्ष की आयु, दोनों में से जो पहले आता है उतना होता है। इन्हें भारत के सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के न्यायाधीशों के समकक्ष दर्जा प्राप्त होता है और समान वेतन एवं भत्ते मिलते हैं।
वे कभी भी इस्तीफा दे सकते हैं, यानी निर्वाचन आयुक्त कभी भी इस्तीफा दे सकते हैं या उन्हें उनके कार्यकाल की समाप्ति से पहले भी हटाया जा सकता है। मुख्य चुनाव आयुक्त को संसद द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने की प्रक्रिया के समान ही पद से हटाया जा सकता है। जैसे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के न्यायाधीशों को हटाया जाता है, वैसे ही मुख्य निर्वाचन आयुक्त को भी सेम प्रक्रिया के द्वारा हटाया जा सकता है। जैसे कि उनका भी सेम वेतन होता है, सेम भत्ता होता है, वैसे ही निर्वाचन आयुक्त का भी होता है। उसी तरह सेम प्रक्रिया द्वारा इनको भी हटाया जा सकता है। अब हम जानेंगे निष्कासन की प्रक्रिया, यानी चुनाव आयुक्तों के निष्कासन की प्रक्रिया के बारे में अब हम जानकारी प्राप्त करेंगे। उच्च न्यायालयों और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों, मुख्य चुनाव आयुक्त, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक यानी comptroller and auditor general CAG CAG को दुर्व्यवहार या पद के दुरुपयोग का आरोप सिद्ध होने पर या अक्षमता के आधार पर संसद द्वारा अपनाए गए प्रस्ताव के माध्यम से ही पद से हटाया जा सकता है। इसके बाद फ्रेंड्स, निष्कासन के लिए 2/3 सदस्यों के विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है और इसके लिए सदन के कुल सदस्यों का 50% से अधिक मतदान होना चाहिए। यानी मुख्य चुनाव आयुक्त को हटाने के लिए सदन के 2/3 सदस्यों के विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है और सदन में 50% से अधिक मतदान होना आवश्यक है। न्यायाधीशों, कैग यानी CAG या फिर CEC यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर को हटाने के लिए संविधान में महाभियोग शब्द का उपयोग नहीं किया गया है, जैसे कि राष्ट्रपति के लिए किया जाता है। महाभियोग शब्द का प्रयोग केवल राष्ट्रपति को हटाने के लिए किया जाता है, जिसके लिए संसद के दोनों सदनों में उपस्थित सदस्यों की कुल संख्या के 2/3 सदस्यों के विशेष बहुमत की आवश्यकता होती है और यह प्रक्रिया किसी अन्य मामले में नहीं अपनाई जाती है।
फ्रेंड्स, अब हम जानेंगे ECI यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की शक्तियां और कार्य। सबसे पहले हम प्रशासनिक कार्यों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, संसद के परिसीमन आयोग अधिनियम के आधार पर पूरे देश में निर्वाचन क्षेत्र की सीमाओं का निर्धारण करना है। समय समय पर मतदाता सूची तैयार करना और सभी पात्र मतदाताओं का पंजीकरण करना इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का कार्य होता है, यानी यह प्रशासनिक कार्य होता है। इसके बाद राजनीतिक दलों को मान्यता देने और उन्हें चुनाव चिन्ह आवंटित करने के लिए चुनाव आयोग का कार्य होता है। यह राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों के लिए चुनाव में आदर्श आचार संहिता जारी करता है ताकि कोई अनुचित कार्य न करे या सत्ता में मौजूद लोगों द्वारा शक्तियों का दुरुपयोग न किया जाए। यह इलेक्शन कमीशन का कार्य होता है। इसके बाद सलाहकार क्षेत्राधिकार और अर्धन्यायिक कार्य। फ्रेंड्स, निर्वाचन के बाद अयोग्य ठहराए जाने के मामले में आयोग के पास संसद और राज्य विधानसभाओं के सदस्यों की बैठक हेतु सलाहकार क्षेत्राधिकार भी है। ऐसे सभी मामलों में आयोग की राय राष्ट्रपति के लिए बाध्यकारी है, किंतु ऐसे मामलों पर राज्यपाल अपनी राय दे सकता है। इसके बाद फ्रेंड्स, आयोग के पास किसी उम्मीदवार को अयोग्य घोषित करने की शक्ति है, यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास किसी भी उम्मीदवार को अयोग्य ठहराने की शक्ति है जो समय के भीतर और कानून द्वारा निर्धारित तरीके से अपने चुनावी खर्चे या फिर खर्चों का लेखा जोखा करने में विफल रहा है। उन्हें अयोग्य ठहराने की इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास शक्ति है। फ्रेंड्स, अब हम जानेंगे भारत के सभी मुख्य चुनाव आयुक्तों की सूची के बारे में, जो अब तक के सभी मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
पहले नंबर पर सुकुमार सेन, यह भारत के पहले चुनाव आयुक्त हैं। इनका कार्यकाल 21 मार्च 1950 से 19 दिसंबर 1958 तक रहा। इसके बाद दूसरे नंबर पर KVK Sundaram, यह 20 दिसंबर 1958 से 30 दिसंबर 1967 तक भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त रहे। इसके बाद तीसरे नंबर पर SP Sen Verma, यह 1 अक्टूबर 1967 से 30 सितंबर 1972 तक भारत के चुनाव आयुक्त रहे, यानी मुख्य चुनाव आयुक्त रहे। इसके बाद चौथे नंबर पर डॉक्टर नागेंद्र सिंह, इनका कार्यकाल 1 अक्टूबर 1972 से 6 फरवरी 1973 तक रहा। इसके बाद पाँचवें नंबर पर टी स्वामीनाथन, इनका कार्यकाल 7 फरवरी 1973 से 17 जून 1977 तक रहा। इसके बाद छठवें नंबर पर SL Shakdher, friends, इनका कार्यकाल 18 जून 1977 से 17 जून 1982 तक रहा। इसके बाद सातवें नंबर पर RK Trivedi, इनका कार्यकाल 18 जून 1982 से 31 दिसंबर 1985 तक रहा। इसके बाद आठवें नंबर पर RVS peri Shastri, यह 1 जनवरी 1986 से 25 नवंबर 1990 तक भारत के चुनाव आयुक्त यानी मुख्य चुनाव आयुक्त रहे। इसके बाद नौवें नंबर पर श्रीमती VS Ramadevi, यह 26 नवंबर 1990 से 11 दिसंबर 1990 तक इनका कार्यकाल रहा। इसके बाद 10वें नंबर पर TN Seshan, इनका कार्यकाल 12 दिसंबर 1990 से 11 दिसंबर 1996 तक रहा।
इसके बाद 11वें नंबर पर MS Gill, यह 12 दिसंबर 1996 से 13 जून 2001 तक भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त रहे। इसके बाद 12वें नंबर पर JM Lyngdoh, इनका कार्यकाल 14 जून 2001 से 7 फरवरी 2004 तक रहा। इसके बाद 13वें नंबर पर TS Krishnamurthy, इनका कार्यकाल 8 फरवरी 2004 से 15 मई 2005 तक रहा। इसके बाद 14वें नंबर पर B Tandon, इनका कार्यकाल 16 मई 2005 से 29 जून 2006 तक रहा। इसके बाद 15वें नंबर पर N Gopal Swami, friends, इनका कार्यकाल 30 जून 2006 से 20 अप्रैल 2009 तक रहा। इसके बाद 16वें नंबर पर नवीन चावला, इनका कार्यकाल 21 अप्रैल 2009 से 29 जुलाई 2010 तक रहा। इसके बाद 17वें नंबर पर SY Qureshi, friends, इनका कार्यकाल 30 जुलाई 2010 से 10 जून 2012 तक रहा। इसके बाद 18वें नंबर पर VS Sampath, friends, इनका कार्यकाल 11 जून 2012 से 15 जनवरी 2015 तक रहा। इसके बाद 19वें नंबर पर HS Brahma, इनका कार्यकाल 16 जनवरी 2015 से 18 अप्रैल 2015 तक रहा। इसके बाद 20वें मुख्य चुनाव आयुक्त डॉक्टर नसीम जैदी, यह 19 अप्रैल 2015 से 5 जुलाई 2017 तक भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त रहे। इसके बाद 21वें नंबर पर श्री AK ज्योति, यह 6 जुलाई 2017 से 22 जनवरी 2018 तक भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त रहे। इसके बाद 22वें नंबर पर श्री ओम प्रकाश रावत, इनका कार्यकाल 23 जनवरी 2018 से 1 दिसंबर 2018 तक रहा। इसके बाद 23वें भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त श्री सुनील अरोड़ा, यह 2 दिसंबर 2018 से 12 अप्रैल 2021 तक भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त रहे। इसके बाद 24वें नंबर पर श्री सुशील चंद्रा, यह भारत के वर्तमान चुनाव आयुक्त हैं। इनका कार्यकाल 13 अप्रैल 2021 से अब तक है। फ्रेंड्स, यह वीडियो यहीं समाप्त होती है। I hope आप सभी के लिए यह वीडियो बहुत यूज़फुल होने वाली है। Thanks for watching friends. Friends, अगर आप सभी को यह वीडियो पसंद आई है, लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ कमेंट करें कि आपको वीडियो कैसी लगी। और अगर आप RB campus चैनल पर नए हैं या फिर आपने RB campus channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी से रिक्वेस्ट है RB campus channel को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन यानी घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि इस चैनल पर आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।